बाल होंगे भयंका लंबे घने मातर इस चीज को बालों में पोत लेने से नमस्कार दोस्तों स्वागत है हमारी चैनल में एक बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ है दोस्तों कहते हैं लंबे घने और काले बाल लड़कियों की खोपसूरती का अहम हिसा होते हैं अगर आ बार महांगे प्रोड़क्ट पर पैसे खच करने के बावजूद भी बाल नहीं बढ़ते लंबे बाल खुबसूरती बढ़ाने और परसनाल्टी को बहतर दिखाने का भी काम करते हैं इसलिए सभी लड़कियां लंबे काले घने बाल पाना चाती हैं वहीं मॉडलिंग जैसे प्रोफेसर्ण में भी ऐसी महलाओं के जवद परती है जिनके बाल लंबे इस्ट्रॉंग और साइनी हो लेकिन लाग कोशिस करने के बाद भी कई लोगों के बालों की ग्रोथ बहुत ही धीनी होती है और उनके बाल जल्दी जल्दी नहीं बढ़ते लंबे और घने बाल पा तक दोश्टों, फेलों में केल बालों के लिए हेल्दी होता है इसे खाने से बालों की ग्रोथ होती है साथ इसके तयार हेयर मास्क भी फाइदेंperform हो सकते हैं केले में बिटामिन A, बिटामिन C और बिटामिन E के अलावा कई मिंजस भी मौज़ूद हैं जो बालों को मोश्चर परदान करने के सासाथ मजबूती भी देते हैं हेयर केर के मामले में आप केले का हेयर मास्क बना सकते हैं जिया दोस्तों इसके लिए आप एक केलो के लेकर इसे मैस कर लें अब इसमें दो चमच दही और दो चमच गुलाब जल मिलाएं इसे बालो और स्कैर पर लगाकर अच्छी तरह से हादे घंटे के लिए छोड़ दें फिर बालो को पानी से धोलें नमबर दो दोस्तों आमले में मौजूद पूसक तत्वे बालों की मजबूती और वृद्धी के लिए बहुत ही उपयोगी होते हैं अगर आपको काले घंए बाल का सौक है तो आमला और रिठा का पाउटर लगाएं आमले के जूस को सब्ता में एक बालों में लगाने से बाल थेजी से बढ़ने लगते हैं आमला खाला भी तोचार बालों के लिए बहुत ही उपयोगी होता है नमबर तीन दोस्तों कुछ लोग बहुत कम पानी पीते हैं बालों को पोशर देने के लिए पानी पीना जरूरी होता है इससे बालों का बढ़ना तेज होता है पानी पीने में इसका प्रियोग डेंट्रफ से छुटकारा दिलाने वाला भी होता है दही में दो नीवूर निचोड का पेश्ट जैसा बना ले इस पेश्ट को बालों के जड़ों में हाथ की पोर्स से लगाए और 15 मेर तक मसाज करें पेश्ट को एक से देर घंटे तक बालों में लगा मेरे दे और इसके बाद हलकी गुनगुने पानी से बालों को धोले इससे बालों का रुखापन और डेंट्रफ दूर होता है